Welcome to TradeClue after market analysis video. So चलिए देखते हैं कल हमें कौन से स्टॉक्स में प्लान करना है। तो हमारा फर्स्ट स्टॉक है टाटा स्टील। तो टाटा स्टील हमने सिलेक्ट किया AFTERMARKET breakout strategy से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ग्रीन कलर मतलब हमारा बायसनेस है basically on the long side. तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे फॉलो थ्रू सेल ऑफ होने के बाद अभी कंसोलिडेशन जोन में ये पर्टिकुलर स्टॉक चल रहा है। तो जब भी आप ब्रेकआउट ट्रेड प्लान करते हो तो सिंपल है, हमारा जो स्ट्रेटेजी हमने पहले भी मेंशन किया है, हमें देखना है कि रेड एंड ग्रीन बॉक्सेस कहाँ पे प्लेस्ड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये बेसिकली आपका नो ट्रेड जोन हो जाता है, that is between red and green boxes. तो हमें बेसिकली हमारे ट्रेड बाय साइड के लिए प्लान करना है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे लिए रेड बॉक्स। तो रेड बॉक्स बेसिकली आपको ये दर्शाता है कि यहाँ पे एक अच्छे खासे सेलर्स है, हेवी सेलिंग जोन है, मतलब यहाँ पे बायसनेस है जो डाउन साइड के लिए। तो हमें बेसिकली प्लान करना है हमारे ब्रेकआउट ट्रेड के लिए above the red box zone, that is near to the 120 levels. तो जब भी प्राइस इसके ऊपर अगर ब्रेकआउट कर जाएगी कल मॉर्निंग में, तो यहाँ पे अगर सस्टेन करती है तो नो डाउट आप आपकी क्वांटिटी एडअप कर सकते हो। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी बेसिकली स्टॉप लॉस रहेगी जो आपको मेंटेन करनी होगी, आपकी stop loss that will be somewhere near to 119 zone. तो ये आपको एक स्टॉप लॉस रख सकते हो सेफर साइड पे। अगर एक बार यहाँ पे कंसोलिडेशन जोन स्टार्ट हो जाता है तो आपके बेसिकली आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हो near to the swing low. तो यहाँ पे आपका बेसिकली प्लान यही होना चाहिए। एक बार अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो यहाँ पे बेसिकली आपका ट्रेड फर्स्ट क्वांटिटी इनिशिएट हो जाएगा। एक बार साइडवाइज हो जाता है इस पर्टिकुलर जोन में, और फिर एक बार अगर नया हाई लग जाता है तो आपकी बेसिकली रिमेनिंग क्वांटिटी जो बेसिकली मेजर क्वांटिटी होगी वो आपकी एडअप कर सकते हो आप। यहाँ पे अपसाइड थोड़ा क्लियर है क्योंकि आप देख सकते हो डीआर के बाद directly weekly resistance on the upper side है। बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप यहाँ पे 1% का मूव आपके फेवर में प्लान कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक कौन सा है। तो नेक्स्ट स्टॉक है हमारी टाटा पावर। तो टाटा पावर आप देख सकते हो same ways after market breakout scanner से ही सिलेक्टेड स्टॉक है। तो यहाँ पे बेसिकली हम बाय ट्रेड के लिए प्लान कर रहे हैं। तो सेम स्ट्रक्चर है, similar to Tata Steel, follow through sell off होने के बाद कंसोलिडेशन जोन में फॉर्मेट रिमेन्स the same, आपको बस रेड बॉक्स के ऊपर लाइन मार्क करना है। तो जब भी आप रेड एंड ग्रीन बॉक्सेस देखते हो कंसोलिडेशन जोन में, तो ये आपके सबसे बेस्ट फेवरेबल स्टॉक होते हैं ऑन the breakout side. तो यहाँ पे जस्ट TradeClue आपको बता रहा है कि बायस बेसिकली बाय प्लान करना है हमें, ग्रीन कलर है मतलब ब्रेकआउट, तो यहाँ पे हमें बाय ट्रेड के लिए प्लान करना है। सेम फॉर्मेट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको बेसिकली ट्रेड्स कहाँ पे प्लान करना है, जब भी प्राइसेस इसके ऊपर अगर ब्रेकआउट हो जाती है टाटा पावर में, so that will be somewhere around 238 zone. अगर यहाँ पे सेम फॉर्मेट में सस्टेन करती है, नया हाई बन जाता है, तो आपको फॉलो थ्रू एग्जीक्यूशन हो जाएगा। यहाँ पे आपका टारगेट जोन रहेगा ये पर्टिकुलर लेवल जो बेसिकली TradeClue का अपकमिंग लेवल है 240.5। बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली इस पर्टिकुलर जोन तक भी ये पर्टिकुलर स्टॉक यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड हो सकता है। तो ये सिंपल वे है to analyse and to initiate the trade. अगर आपको बेसिकली अगर ट्रेड इसके इस जोन में मिल जाता है तो ही हमें ट्रेड्स इनिशिएट करने, नहीं तो हम बेसिकली ये पर्टिकुलर स्टॉक्स अवॉइड कर सकते हैं। तो ये आपका हो जाता है नो trading जोन, जहाँ पे हमने दो हॉरिजॉन्टल लाइंस यहाँ पे मार्क कर दिए। बट जब भी प्राइसेस इसके ऊपर अगर ब्रेकआउट हो जाएगी, सिंस ये स्टॉक बेसिकली कंसोलिडेशन जोन में, इसलिए हम बेसिकली इसमें ब्रेकआउट trading के लिए प्लान करना है। तो अगर आपको भी ऐसे प्रॉपर वे में ट्रेड्स प्लान करने हैं आपके, तो make sure you are subscribe to TradeClue premium. Till then stay connected on our YouTube channel for regular updates. Thank you.